ततकार और हस्तक सबसे पहले ततकार शुरू करें उसके पहले पढ़न्त जरूरी है तो जो भी हम दांस करते हैं पहले उसको पढ़ते हैं तो आए ततकार आरंब करने से पहले तीन ताल के बोलूं को एक बार पढ़ लेते हैं मेरे साथ तबले पर है मोहमद अली जी जो साथ में तबले पर धादन धिन्दा बजाएंगे तीन ताल बजाएंगे और हम हाथ से पढ़न्द करेंगे वन तू त्री आउन्ट धा धिन धिन धा धा धिन धा धा थिन धा धा तिन टा था धिन धा धा, धा, 16 तक की गिंती होती है हमारे पास, 16 तक की गिंती है, जिसको हमने चार-चार भागों में बाटा हुआ है, तो वो किस तरह से हाथ के साथ चलता है, एक, दो, तीन, चार, फिर से, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, इस तरह से 16 मात्रा चार-चार हिस्सों में बटी हुई है, और एक बार और मेरे साथ काउंटिंग में हम साथ में करेंगे, और फिर तीन डालके बोलों के साथ, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ज्यारा, बारा, तेहेरा, चौडा, पंदरा, सोला, एक, आई एक बार और, तीन ताल के बोलों में इसका अभ्यास करते है, 1, 2, 3, साथ, धा, धिन, धिन, धा, धा, धिन, धा, धिन, धा, धा, तिन, ता, ता, धिन, धिन, धा, धा, मैं सजेस्ट करूंगे आप एक कथा की कॉपी भी बनाएं और सबसे पहले उसमें तीन ताल लिखें, इसके बोल आपको जरूर मिल जाएंगे, आप सर्च करेंगे तो, धा, धिन, धिन, धा में बहुत clarity होना चाहिए, धा, धिन, धिन, धा, फिर कपतन आता है, कपता आता है, तो ऐसी कुछ भी नहीं बोल ला है, हमारे जो बोल होते हैं, इनकी भी पूरी पढ़ाई होती है, बुक होती है और पर्टिकुलर बोल ही बोलने होते हैं, तो अगर आ पोलूं को तर या यह होता कैसे है सीधे पाँ से शुरू होता है एक अपनी जगह पे पैर को मारना होता है एक- दो टीन चार जिस ठ telephone पर चार उसी पर पाँंच पांच है तो आथ इस तरह से ततकार होती है हाद बनाएंगे और ततकार को अलग-अलग तीन लेवल में हम प्रेक्टिस करेंगे स्पीड बढ़ाएंगे तीन बार 1, 2, 3, start 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 10, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 1, 2, 1, één एकार और आई और पेस ता ठे ठे तत आई ठे तत एक दो तीन चाट पांच छे साथ आठ एक दो एक दो तीन चाट पाँ छे साट आट